Drishti IAS के Audio article programme में आपका स्वागत है। आज का हमारा article money laundering और इसकी रोकथाम से जुड़ा है। सिविल सेवा परीक्षा के लिहाज से यह टॉपिक बेहद महत्वपूर्ण है। लिहाजा इस article में परीक्षा के हिसाब से महत्वपूर्ण बिंदुओं पर विस्तार से चर्चा की गई है। यह Audio article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के आंतरिक सुरक्षा खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं, money laundering और इसकी रोकथाम।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
Bharat में money laundering या धन शोधन का मुद्दा ना ही नया है और ना ही गौण। आए दिन इससे जुड़ा कोई ना कोई विषय समाचारों में चर्चा का मुद्दा बना ही रहता है। यह देश की आर्थिक प्रक्रिया के साथ साथ सुरक्षा के लिहाज से भी बेहद चिंता का विषय है। साथ ही यह सिविल सेवा परीक्षा के हिसाब से भी काफी महत्वपूर्ण है। लिहाजा इससे जुड़े विषयों की पड़ताल करना जरूरी हो जाता है। इस article में इनसे जुड़े खास विषयों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले money laundering और इसके प्रभाव, फिर इसे रोकने के लिए किए गए प्रयासों के बारे में बात करेंगे। साथ ही यह भी जानेंगे कि मौजूदा वक्त में ये प्रयास कितने कारगर साबित हुए हैं और आखिर में इस राह में मौजूद चुनौतियों पर नजर डालते हुए इससे निपटने के उपायों पर भी चर्चा करेंगे। तो आइए सबसे पहले money laundering के बारे में जानते हैं। असल में money laundering एक प्रक्रिया है। इसके तहत अवैध स्रोतों से इकट्ठा किए धन को वैध करने का प्रयास किया जाता है। अवैध स्रोतों में ड्रग्स की तस्करी, हथियारों का व्यापार, भ्रष्टाचार और संगठित अपराध जैसी गैर कानूनी गतिविधियां शामिल हैं। इंटरपोल के मुताबिक money laundering अवैध रूप से प्राप्त आय की पहचान को छिपाने के लिए किया गया कोई भी प्रयास या गतिविधि है, ताकि यह आय वैध स्रोतों से प्राप्त हुई दिखाई पड़े। मौजूदा दौर में money laundering का स्वरूप काफी संगठित है। भूमिगत अर्थव्यवस्था के संचालन में इसकी भूमिका काफी अधिक है। भारत में यह हवाला लेन देन के रूप में लोकप्रिय है। आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के एक अनुमान के मुताबिक money laundering का सालाना वैश्विक कारोबार 590 बिलियन डॉलर से लेकर 1.5 ट्रिलियन डॉलर के बीच है, जो वैश्विक जीडीपी का लगभग 2 से 5 प्रतिशत है। Money laundering के तरीकों की बात करें तो यह मोटे तौर पर तीन चरणों वाली प्रक्रिया है। सबसे पहले प्लेसमेंट, फिर लेयरिंग और आखिर में इंटीग्रेशन के माध्यम से पूरी प्रक्रिया संपन्न होती है। पहला चरण प्लेसमेंट तब पूरा होता है जब अपराध के पैसे को औपचारिक वित्तीय प्रणाली में इंजेक्ट किया जाता है, जबकि दूसरे चरण में सिस्टम में डाले गए धन की लेयरिंग की जाती है, यानी धन को अलग-अलग लेन देन में फैलाया जाता है।
जिससे धन के अवैध मूल स्रोत को छिपाया जा सके। तीसरे और आखिरी चरण में पैसा वित्तीय प्रणाली में इस तरह प्रवेश कराया जाता है जिससे इसका अपराध के साथ मूल संबंध मिट जाए और धन स्वच्छ धन के रूप में अर्थव्यवस्था में समाहित हो जाए। इसे ही एकीकरण या इंटीग्रेशन कहा जाता है। Money laundering से देशों पर, विशेषकर नाजुक वित्तीय प्रणाली वाले विकासशील देशों पर खराब आर्थिक और सामाजिक प्रभाव पड़ते हैं। आइए अब मनी लॉन्ड्रिंग के प्रभावों के बारे में जान लेते हैं। इसका सबसे बुरा प्रभाव आर्थिक मामलों पर पड़ता है। इससे एक ओर आर्थिक विकृति और अस्थिरता आती है तो दूसरी ओर राजकोष में राजस्व की हानि भी होती है, क्योंकि यह अर्थव्यवस्था में पूंजी के प्रवाह को गलत तरीके से संचालित करता है। मनी लॉन्ड्रर्स को इस बात से कोई मतलब नहीं होता है कि आर्थिक सिद्धांतों के विपरीत पैसों का निवेश करने से विश्वव्यापी अर्थव्यवस्था का सुचारू कामकाज अस्थिर हो सकता है। उन्हें सिर्फ इस बात से लेना देना रहता है कि कहाँ निवेश किया जाए जिससे पकड़े जाने की संभावना सबसे कम हो और बचना भी आसान हो। साथ ही मनी लॉन्ड्रिंग से अर्थव्यवस्था में कर योग्य आय में कमी आती है, जिससे सरकार को मिलने वाला राजस्व भी कम हो जाता है। नतीजतन सरकारों को अपने नागरिकों के प्रति अपने जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए जरूरी धन उपलब्ध नहीं हो पाता और सरकार को उच्च कर लगाने पड़ते हैं। इसके अलावा यह वित्तीय बाजारों की स्थिरता को भी भंग करता है। दरअसल इस गतिविधि में शामिल वित्तीय संस्थानों की प्रतिष्ठा और साख में कमी आती है। परिणाम स्वरूप इन प्रभावित वित्तीय संस्थानों से लोगों का विश्वास गिर जाता है। इससे एक और वैश्विक अर्थव्यवस्था में देश की प्रतिष्ठा धूमिल होती है, तो दूसरी ओर यह निवेशकों को देश की अर्थव्यवस्थाओं में निवेश करने के लिए हतोत्साहित भी करता है। असल में निवेशक अपना पैसा वहां निवेश करना चाहते हैं जहां मनी लॉन्ड्रिंग का जोखिम कम हो, क्योंकि मनी लॉन्ड्रिंग बाजार से स्वच्छ प्रतिस्पर्धा को समाप्त कर वैध निजी क्षेत्र को कमजोर करता है। इसका एक बड़ा प्रभाव सुरक्षा मामलों पर भी पड़ता है। दरअसल आतंकी गतिविधियों की फंडिंग का सबसे लोकप्रिय और आसान स्रोत मनी लॉन्ड्रिंग को ही माना जाता है। इसकी फंडिंग इन्हीं अवैध स्रोतों से सबसे अधिक की जाती है। इससे देश की सुरक्षा को गंभीर नुकसान पहुंचता है। इसके अलावा इसका एक और प्रभाव अपराध और आपराधिकता में वृद्धि के तौर पर देखा जाता है। दरअसल मनी लॉन्ड्रिंग के द्वारा अपराध से उगाही की गई अवैध रकम आसानी से कई माध्यमों के जरिए अपराधी तक पहुंच जाती है। इससे अपराधी के मनोबल के साथ-साथ अपराध करने की मानसिकता भी बढ़ती है। साथ ही इससे दूसरे लोगों को अपराध करने की प्रेरणा मिलती है, जो अंततः अपराध के साथ-साथ आपराधिकता में भी बढ़ोतरी करती है।
इसका एक प्रभाव राजनैतिक भी देखा जा रहा है। आजकल चुनावों में धन बल का ज़ोर काफ़ी अधिक देखने को मिल रहा है। मगर इतनी बड़ी मात्रा में किसी भी वैध स्रोत से धन प्राप्त करना मुमकिन नहीं है। ऐसे में स्वाभाविक है कि इस धन का आधार अवैध ही होगा। मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए इस धन को मुहैया कराना काफ़ी आसान होता है। इससे लोकतांत्रिक चुनाव प्रणाली प्रभावित होती है, जिससे अंततः लोकतंत्र को नुकसान पहुँचता है। विकासशील देशों को मनी लॉन्ड्रिंग से दोहरा नुकसान होता है। विकासशील देशों में जहाँ मनी लॉन्ड्रिंग पर सरकार का सख्त नियंत्रण नहीं हो पाता है, वहीं सरकारों को अपने नागरिकों पर और अधिक टैक्स लगाना पड़ता है। इसकी वजह से महँगाई बढ़ती है और लोग अधिक पीड़ित होते हैं और गरीबी के शिकार होते जाते हैं। कंपनियाँ अवैध फाइनेंसिंग द्वारा फाइनेंस की गई संस्थाओं के साथ प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाती हैं और अंततः बंद हो जाती हैं। इससे मजदूर बेरोजगार हो जाते हैं और बेरोजगारी की उच्च दर के परिणाम स्वरूप आपराधिकता, असंतोष और असुरक्षा में वृद्धि होती है। सुरक्षा प्रदान करने की ज़रूरत के साथ सरकार पर अधिक उत्पादक उद्यमों से अन्य क्षेत्रों में संसाधनों के पुनः आवंटन का बोझ बढ़ जाता है। इससे उत्पादक क्षेत्रों की उत्पादकता में भी कमी आती है, साथ ही अपराध और भ्रष्टाचार बढ़ते हैं, जो अंततः आर्थिक विकास को धीमा कर मानव विकास की गति को भी कम कर देता है। हालाँकि ऐसा नहीं है कि सरकार द्वारा इससे निपटने के लिए कोई प्रयास नहीं किए गए हैं। ऐसे में जानते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए कौन-कौन से प्रयास किए गए हैं। 2002 में भारत में घरेलू स्तर पर मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए अलग से कानून पारित किया गया। इसे धन शोधन निवारण अधिनियम या पीएमएलए यानी prevention of money laundering act के नाम से जाना जाता है। इसे मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने और मनी लॉन्ड्रिंग से प्राप्त संपत्ति को जब्त करने से जुड़े प्रावधानों के लिए अधिनियमित किया गया है। यह अधिनियम बैंकिंग कंपनियों, वित्तीय संस्थानों और बिचौलियों को अपने सभी ग्राहकों की पहचान और सभी लेन देन के रिकॉर्ड को वेरीफाई करने और रख रखाव करने के लिए दायित्व तय करता है। और ऐसे लेन देनों की जानकारी भारत की वित्तीय खुफिया इकाई FIU-IND को तय रूप में मुहैया कराने का प्रावधान करता है। यह अधिनियम FIU-IND के निदेशक को ऐसी स्थिति में बैंकिंग कंपनी, वित्तीय संस्थान या मध्यस्थ पर जुर्माना लगाने का अधिकार भी देता है, जब कंपनी या उसका कोई अधिकारी अधिनियम के प्रावधानों का पालन करने में विफल रहते हैं। इसके अलावा काला धन, अघोषित विदेशी आय तथा परिसंपत्ति और कर अधिरोपण अधिनियम 2015 भी अघोषित विदेशी आय और संपत्ति के रूप में मौजूद काले धन से निपटने के लिए प्रक्रिया तय करता है। साथ ही बेनामी लेन देन निषेध संशोधन अधिनियम 2016 भी मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने में अपनी भूमिका अदा करता है, क्योंकि इस अधिनियम में बेनामी लेन देन की परिभाषा का विस्तार किया गया है और बेनामी लेन देन में प्रवेश करने वाले व्यक्ति पर लगाए जाने वाले दंड को भी बढ़ाया गया है।
इसके अलावा आयकर अधिनियम 1961, विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम 2000 यानी FEMA एवं स्वापक औषधि और मनः प्रभावी पदार्थ अधिनियम 1988 आदि भी कुछ अधिनियम हैं जो किसी न किसी रूप में मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने में अपना योगदान देते हैं। अगर बात संस्थागत स्तर की करें तो प्रवर्तन निदेशालय और वित्तीय खुफिया इकाई दो ऐसी संस्थाएं हैं जिन्हें मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े विषयों की जांच की जिम्मेवारी सौंपी गई है। धन शोधन निवारण अधिनियम प्रवर्तन निदेशालय के कुछ अधिकारियों को धन शोधन के अपराध से जुड़े मामलों में जांच करने और धन शोधन में शामिल संपत्ति को कुर्क करने का अधिकार देता है। वहीं वित्तीय खुफिया इकाई की बात करें तो इसे 2004 में केंद्रीय राष्ट्रीय एजेंसी के रूप में स्थापित किया गया था। यह संदिग्ध वित्तीय लेन देन से संबंधित जानकारी प्राप्त करने, प्रोसेस करने, विश्लेषण करने और फिर अन्य एजेंसियों तक उसे मुहैया कराने के लिए जिम्मेवार है। साथ ही फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट इंडिया यानी FIU-IND money laundering और संबंधित अपराधों के खिलाफ वैश्विक प्रयासों को आगे बढ़ाने में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय खुफिया जांच और प्रवर्तन एजेंसियों के प्रयासों को समन्वय और मजबूती प्रदान करने के लिए भी जिम्मेदार है। यह राजस्व विभाग के तहत एक स्वतंत्र निकाय है जो सीधे वित्त मंत्री की अध्यक्षता वाली आर्थिक खुफिया परिषद यानी EIC को अपनी रिपोर्ट सौंपता है। मौजूदा वक्त में मनी लॉन्ड्रिंग किसी एक देश की समस्या नहीं रह गई है, बल्कि यह एक वैश्विक समस्या बन चुकी है। ऐसे में स्वाभाविक है कि वैश्विक समुदाय द्वारा भी कुछ प्रयास किए गए होंगे। 1988 में मनी लॉन्ड्रिंग पर वियना कन्वेंशन मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम करने के लिए पहली बड़ी पहल थी। इस सम्मेलन ने सदस्य देशों को इस बात के लिए बाध्य किया कि वे मादक पदार्थों की तस्करी के माध्यम से की गई मनी लॉन्ड्रिंग को अपराध घोषित करें। इस सम्मेलन की सबसे बड़ी खासियत यह रही कि इसने मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने के लिए भविष्य के प्रयासों के लिए आधार तैयार किया। इसके अलावा वित्तीय कार्रवाई कार्य बल यानी FATF भी वैश्विक स्तर पर मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने के लिए गठित किया गया है। FATF एक अंतर सरकारी निकाय है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में पेरिस में G7 शिखर सम्मेलन में की गई थी। इसका मकसद मनी लॉन्ड्रिंग, आतंकवाद के लिए फंडिंग और अन्य संबंधित खतरों से निपटने के लिए मानकों को तय करना है। साथ ही यह अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय प्रणाली को बनाए रखने के लिए जरूरी कानूनी, रेगुलेटरी और ऑपरेशनल उपायों को प्रभावी तौर पर लागू भी करता है। FATF ने सिफारिशों की एक सीरीज विकसित की है जिसे मनी लॉन्ड्रिंग, आतंकवाद के लिए फंडिंग और सामूहिक विनाश के हथियारों के प्रसार से मुकाबला करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानक के रूप में मान्यता प्राप्त है। इसके अलावा मनी लॉन्ड्रिंग पर एशिया प्रशांत समूह यानी APG, Money laundering और आतंकवाद के वित्त पोषण से लड़ने के लिए यूरेशियन समूह यानी ईएजी और इंटरपोल आदि भी कुछ वैश्विक प्रयास हैं जो मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने में अपनी भूमिका निभाते हैं। मगर अभी भी कई ऐसी चुनौतियाँ हैं जो मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने की राह में मौजूद हैं। अब सवाल है कि मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने की राह में आखिर कौन कौन सी चुनौतियाँ मौजूद हैं। इस राह में वर्तमान में सबसे बड़ी चुनौती क्रिप्टो करेंसी है। दरअसल अपराधी ऐसे डिजिटल करेंसी एक्सचेंज में अपना ऑनलाइन खाता खोलते हैं जो पारंपरिक बैंक खातों से फिएट मुद्रा स्वीकार करते हैं। फिर वे अवैध मनी की क्लीनिंग प्रोसेस यानी मिक्सिंग और लेयरिंग शुरू करते हैं। इसके तहत अवैध मनी को क्रिप्टो करेंसी सिस्टम में डाला जाता है। फिर कम रेगुलेटेड और बेहतर डिजिटल मनी एक्सचेंजों के माध्यम से पैसा एक क्रिप्टो करेंसी से दूसरी क्रिप्टो करेंसी में ट्रांसफ़र किया जाता है, जिससे उसे ट्रैक करना लगभग असंभव हो जाए। Crypto currency anti money laundering report के मुताबिक अपराधी क्रिप्टो करेंसी को हासिल करने के लिए चोरी और जुए का भी इस्तेमाल करते हैं। साथ ही डार्क वेब या डार्क मार्केट का भी निर्माण करते हैं, जिससे हैकिंग के माध्यम से क्रिप्टो करेंसी को हासिल किया जा सके। एक अनुमान के मुताबिक 350 बिलियन डॉलर के बाज़ार पूंजीकरण के साथ बिटकॉइन दुनिया की सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी है। बिटकॉइन की एक विशिष्ट खासियत यह है कि इसके सभी लेन देन का रिकॉर्ड एक सार्वजनिक बही खाते में होता है, जिसे एक साथ हज़ारों कंप्यूटरों में रखा जा सकता है। लिहाजा इसे ट्रैक करना आसान नहीं है। इसके अलावा साइबर हमले, डाटा सुरक्षा कानून का अभाव, जन जागरूकता की कमी, वित्तीय संस्थाओं की अक्षमता और आधुनिक तकनीकों का मनी लॉन्ड्रिंग में इस्तेमाल आदि भी बड़ी चुनौतियों में शुमार है, जिससे मुकाबला किए बिना मनी लॉन्ड्रिंग से निपटना आसान नहीं होगा। आइए ऐसे में देखते हैं कि क्या हो आगे की राह। सबसे पहले आम लोगों को, विशेषकर गरीब और अनपढ़ लोगों को इस समस्या के बारे में अधिक जागरूक करने की दरकार है, जिससे इन लोगों के बैंक खातों का इस्तेमाल मनी लॉन्ड्रिंग में ना किया जा सके। इसके अलावा समय समय पर होने वाले केवाईसी मानदंडों को पूरा करने पर ज़ोर देना चाहिए, जिससे बंद और अवैध खातों का पता लगाया जा सके और सिस्टम से बाहर निकाला जा सके। साथ ही कैशलेस और डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देना भी एक प्रभावी उपाय हो सकता है। अगले उपाय के तौर पर होना यह चाहिए कि वित्तीय संस्थानों के लिए संदिग्ध लेन देन की रिपोर्टिंग करना ज़रूरी कर देना चाहिए, जिससे मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने वाले अधिकारियों के लिए मनी लॉन्ड्रिंग के कार्यों का पता लगाना और आसान हो सके। साथ ही वित्तीय संस्थानों के कर्मचारियों को मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ी संदिग्ध गतिविधियों का पता लगाने के लिए प्रशिक्षित करना चाहिए, क्योंकि यदि बैंक कर्मचारी मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े लेन देन की विशेषताओं की पहचान करने में सक्षम होंगे तो वे और अधिक ऐसे लेन देनों का पता लगा पाएँगे। एक उपाय वित्तीय संस्थानों को अपने स्तर पर भी करना चाहिए। वित्तीय संस्थानों को अपने ग्राहकों के बारे में पर्याप्त जानकारी प्राप्त करनी चाहिए, जिससे यह सुनिश्चित हो सके कि वे वैध व्यावसायिक गतिविधियों में ही लगे हुए हैं ना कि अवैध कारोबार में। इस तरह के कामों से बैंकों को संदिग्ध लेन देन का पता लगाने में और अधिक आसानी होगी। इसके अलावा आपराधिक वित्तीय नेटवर्क में नई तकनीकों को लागू करना, डेटा सुरक्षा कानून बनाना, व्हाइट कैप्स को इसके लिए हायर करना और बैंकों द्वारा मनी ट्रांसफर का वेब ऑडिट करना आदि भी money laundering से लड़ने में अपनी भूमिका निभा सकते हैं। आखिर में उभरती प्रौद्योगिकियों के दरमियान money laundering के खतरों का मुकाबला करने के लिए जरूरी है कि बिग डेटा और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी आधुनिक तकनीकों को anti money laundering तंत्र के साथ समायोजित किया जाए। इसके साथ ही money laundering की समस्या को प्रभावी ढंग से खत्म करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू दोनों हितधारकों को डेटा साझा करने वाले सिस्टम को मजबूत करने के लिए एक साथ आने की जरूरत है। आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। Money laundering से आप क्या समझते हैं? यह देश की आर्थिक प्रक्रिया और सुरक्षा के लिए कैसे खतरा पैदा कर सकती है? चर्चा कीजिए।